हालो फ्यूचर चार्टेड अकाउंटेंट्स ती ए जुबैर खान दिस साइड कॉंग्रेटिरेशन वह स्टूइंट को जिनका मेड 2023 के अटेंप में सीए इंटर्मेडेट क्लियर हो गया लेकिन ये वीडियो उन स्टूइंट्स के लिए का मेड 23 वाले एक्जामेशन में क्लियर नहीं हो पाया और जो नवेंबर 23 के एक्जामेशन में अपियर हो दे तो इस वीडियो बहुत करेंगे कि कैसे हम लोग 70 i-plus accounts में लेके आ सकतें क्या के आमें कम्या रह गई होंगी जिसकी वजसे हमारी 70 तकाउंट में नहीं आया हुगा या अच्छा यertos को हम लोग नहीं कर पाए है सो अचीatt 17 panelists in accounts in advance channels in November 23 नोवेंबर 23 तो यह-टारंगेट है कि November 23 के examination में हमको लाना ही है 70 plus accounts और advance accounts में होती है जिसके वज़े से अच्छे मार्स स्कोर नहीं कर पाते हैं और याग यह बस सोचना है कि आप नवेंबर 23 नहीं तो अगला अटेम्ट दे देंगे उसके बाद नहीं नवेंबर 23 आप यह मान के चलो कि यह बस यह आपका आखरी अटेम्ट है इस अटेम्ट में एक्जामिनिशन एनिहाव क्राक करना ही है अमारे इस वाद सी एंटर का रिजर्ड भी जल दिया है आप लोग एस अराउंड थ्री एन हाफ और फोर मंस आपके पास अराउंड है तो पूरी जान लगा दो और अच्छे से महनत करो और नवेंबर 23 आपका सी एंटर का लास सटे जल्दी से बात करते अच्छे से समझते इस चीज़ को कि हम से कहां कहां गलतिया होती है और क्यों अच्छे मार्क स्कूर नहीं कर पाते हैं सबसे पहले चीज़ा थे कि 100% सिलेबस नौट कम्प्लीट अब आपने क्या कि कि जब प्रिविस अटेम में आप गया होंगे देने एक्जामरेशन हो सकता है कि आपने 100% सिलेबस कम्प्लीट नहीं करें तो यह हमेशा ख्याल रखना कभी भी सेलेक्टिव स्टेडी सीए में काम नहीं आई पढ़के पूरा जाना है सो डोन्ट गो फॉर सेलेक्टिव स्टेडी आप यह चीज मत करा करो कि इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट टॉपिक कौन से वह हम लोग पढ़ लेते और बाकी की टॉपिक नहीं करते हैं इसमें नहीं जाना है हंड्रेड परसेंट पढ़के जाना है सारी चीज़े कवर करना इवन दो कभी यह लगता है यार यह जापकर स्था इंस्टिट में कभी नहीं पूछी तो नहीं पूछेंगी वह और डेंजर से पक्का पूछेंगी और कभी ऐसा भी लगता है अरे प्रीविएस अटेम में इस पर कोशन पूछ ली ना अभी अटेम में नहीं पूछेगी कोई भरोसा नहीं रहता इंस्टिटूट कुछ भी एग्जामनेशन में आपसे पूछ सकती है तो सेलेक्टी स्टेडी का अपने दिमाग में नहीं लाना कि यह पढ़ लेते और इसको हम छोड़ देते पढ़ यह implied होता है बोलने की ज़रूरत भी नहीं रहना चाहिए कि आपने ICI के study material के सारे questions करे हो RTP previous जितने attempts हुए सब की RTP आप लोगों को नहीं करें उसके बाद mock test paper पूरे previous solve करें और previous examination question यह minimum requirement है मैं करूँ minimum इससे नीचे हो ही नहीं सकता कि आपको institute के study material के सारे questions solve करना है RTP पूरी करना है previous item की mock test paper previous examination question यह मैं minimum करूँ इसके अलावा भी और questions करना है अपको लेकिन यह minimum है और अब क्या करते है हम लोग selected एक तो पूरा 100% syllabus complete करें और फिर हम selected है यह आप कह सकते कि कौन सा chapter important और कौन सा कम important है किस context में है क्योंके examination में कौन से chapter से जाधा marks के लिए तो उसको जाधा revision करो लेकिन पढ़के तो पूरा जाना और practice भी आपको करना है यह minimum इसके सारे questions आपके solve होना चाहिए so अब जो भी material यूज़ करो आपने जो भी faculty से पढ़े बटा यह चीज़ जरूर क्याल रखना कि आप जब November 23 की examination देने जाएंगे तो आपने यह सारी की सारी चीज़े महां पर आपने cover करें आपने इंसिटी की study material की सारे question RTP, mock test, previous examination question और आपके attempt की विचो RTP, mock test paper पर आपको जरूर आपको करना है यह कोई भी faculty से आपने पढ़े यह चीज़ जरूर है कि आपने सारी की सारी चीज़े आपने क्या करें वहां पर cover करें तो पहला 100% syllabus करना है अपने को lack of practice जो आप करते हो वो नहीं होना चाहिए सारी चीज़े आपने कर रहा है तीसरी क्या वज़ा है कि हम लोग के score नहीं हो पाता अच्छे mark that is lack of revision आपने सब्सक्राइब पूरा पढ़ लिए आपने practice भी करें लेकिन revision करना बहुत जरूरी बहुत जरूरी है in fact मैं तो यह suggest करता हूँ कि आप जब पढ़ते हो तो अपने revision notes भी बनाया है कर लेकिन revision notes के इसके बारे में मैं कहे दूँ आपसे कि आपके दो चीज़े एक आपका group 1 का paper 1 जो आपका accounting है ओके और आपका advance accounts ठीक है यह दो paper हमारे account के see एंटर पर जो नवेंबर 23 की बात करों अब मैं इसी वीडियो के description box में link दे दूगा इसके already यह uploaded है इसके revision series यहाँ आप already uploaded है YouTube पे मैं उसका link आपको description box में दे दूगा second important चीज़ आपके advance accounts के अभी मैं revision बात शुरू करूगा YouTube पे रहेंगी और YouTube पे upload होना शुरू होगी जुलाइं इसी मन्त में शुरू करूँगा उसके बारे announcement आ जाएगा इसी मन्त में जुलाइं मन्त में ही मैं उसका revision में शुरू करूगा अब इसके जो notes है इसकी बात करो accounting इसके notes भी बने वे मैं आपको description box में इसके link दे दूगा मतलब ये भी दे दूगा यहां पर कि इसके वीडियो की भी लिंक दे दूगा और इसके जो notes है न वो भी PDF के notes है chapter wise वो भी मैं आपको मेरे handwritten notes ही पुरे summarize करे वे तो वो भी मैं आपको description box में दे दूगा that will help you तो आपको revise करने में बहुत मदद जाएंगे आपने वीडियो देखे chapter wise वीडियो बने वे तो आपने वीडियो देखे और उसके साथ क्या करें उसके आपने notes भी साथ में उसको download करे तो आपको revision करने में बहुत मदद जाएंगे तो आपने एक एक वीडियो चैप्टर वाइस वीडियो बने वे तो advanced accounting की most problem में ऐसी बनाऊंगे चैप्टर वाइस बनाऊंगा और उस वीडियो में सारे concept उस चैप्टर के cover कर लेते और साथ में उसके notes में मिल लाएंगे चौथी जो आप लोग गल्ती करते हैं वो गल्ती कौनसी है आप लोग की that is test not चाहिए तो यह चार चीज़ पर अगर आप गौर करोंगे that is syllabus आपका 100% complete practice proper होना चाहिए revision बराबर होना चाहिए उसके और और अपिर test देना चाहिए यह आपके इन वजाओं से आपके marks नहीं अगर आपने चार चीज़ पर focus कर लिए बिलीव मी 70 प्लस अब accounts में नवेंबर 23 में ला लोगा हो सकता आप ग्रूप 1 निकल गया तो आप ग्रूप 2 देने वाले होगे यह हो सकता आप बोद ग्रूप दे रहे हो यह ग्रूप 2 हो गया हो तो शायद ग्रूप 1 दे रहे होग इसको क्राक करना ही हम लोगों कर अब इसके बारे में एक बास शुरू ने जारी हम लोगों की for specially for November 23 जो है तो इसके बारे में थोड़ा सा बता दू आप लोगों को कि यह accounting and advance accounting November 2020 रेगुलर बैश विद लाइफ गाइडेंस अब यह पहले में clear clear सारी चीज़े बता दू लेक्चर्स रिकॉर्डेड ही है इसका लाइव नाम क्यों देगी क्यूंकि हा महा पे एक जूम पर मैं सेशन करेंगा और मैं जूम पर सेशन लेगी वहां पर भी मैं आपको पूछते जाओंगा अब यह प्लाइन पर मैं आता हूँ क्या चीज़ वे प्लैनर और आपने प्लैनर जो आपको दूँगा मैं उसकी हिसाब से आपको पढ़ रहे होंगे तो महाँ पर डिसक्रशन होंगे डाउट्स होंगे जारे पूछते जाओंगे आप मसे और वाटसेप पे भी पूछ सकते यहां पर लाइब गाइडेंस मतलब जूम सेशन होगा वहाँ पर मैं आपसे मिलूंगा और वन टुवर में आपके डाउट सॉल्व करते चाओगा जो कि शुरी 14 जुलाई से अब कैसे इस सिलेबस जबस आ लाइए समय ज़्याँ अब इसके मैं प्लैनर के बारे में आता हौं इसमें अगर आप हमारी बीबी वर्चूस की वेबसाइट बिबी वर्चोस.कॉड ये भवर्वर्चूरा डॉटको मँदे चाहेंगे तो आप इसको पर्चेस कर सकते हैं, discounted price कुछ दिन के लिए रहेगा, और उसके बाद फिर वो actual price उस पर वाजा है, तो मैं पहले करो क्योंकि कमपल्चन नहीं आपके product ले रहा है, ज़रूरी नहीं कि आपके product लो, अगर आपको लगता है कि नहीं, आपको लगता है यहाफ पे के नहीं, मेरा 100% conceptual clarity नहीं है, प्रच्टिस नहीं हुई है, कुछ topic आते हैं, कुछ topic नहीं आते हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि यह 100% से लिए बस आपका complete नहीं है, conceptual clarity नहीं है, practice नहीं हुए, तो मेरे हिसाब से ले लेना चाहिए, तो अगर या bbvultures.com या bauvarbrand.com पे इसको जागे subscribe कर सकते हैं, इसका भी link मैंने description box में दियाओ, जो बच्चे इसको subscribe कराएंगे, they will also get, अ तो यहाँ पर day 1 में कौन सा chapter है, उसके कितने minutes है, महाँ पर आपको दिया है, कितने time लगने वाला, आपको पहले से पता है कि day 1 में अपने को पढ़ना है, इसमें इतना समय अपना लगने वाला है, अब महाँ पर आप क्या कर दोगी, आप अपनी date डारो, aimed it, कि आपको किस सारी को कर, तो आप 14 जुलाई से शुरू कर, आपने even though books आने, books आने में घर पे एक हादफता लग जाता है, लेकिन अगर आप इसको subscribe कराते, तो you will get the link immediately, और साथ में आपको वहाँ पर क्या मिल दाएंगा, PDF पहले chapter के, दो chapter के देते साथ में, तो आप delay ना हो आप लोगना, अब यहाँ पे आप लोग के exact date, आप जो target बना, तो exact date लोगो, अगर आपको कभी छूट जाता है, या कोई और remark ले तो आपने यहाँ पे ले, अब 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 देवाइस लेगा, आपके धाई मेने में syllabus खतब हो गए, तो अब उसके बाद आपने यहाँ पे, उसके हर चीज हो जाएंगी, अब इसमें क्या हुआ, कि आपने chapter करना शुरू करें, उसके साथ में आपको daily homework दी जाते हैं, तो इसमें practice question भी book में रहते हैं, उसके solution भी आपको अलग से pdf में दीए जाते हैं, वो intentionally pdf में देता हूँ, ताकि बच्चों का आदत रती नीचे answer देता हो, तो अब क्या होँगा, कि आपने, suppose यह पहला अपना chapter यहाँ पर खतम करें, अब यह पहला chapter जैसी खतम हो, तर टेस्ट बना आप लोगी, that is, insurance आपने यहाँ पर दी, insurance claim का आपकी test होँगा, अब इसको कैसा होँगा, अब हर वीग तो आपको मेरा WhatsApp number में मिलेगा, और उसके साथ क्या होगा, यह जो पहला test आपने, insurance claim अब इसके में videos upload करते होगा, वो भी आपको वी link में मापे test करके रहेंगा, उसी में आपको test number one insurance claim, तो उसके साथ एक video आएगा, वीडियो पहले नहीं देखना आपने तो, आपको पहले question paper solve करना रहेंगा, उसमें आपने solve कर रहेंगा question paper पूरा मैं discuss करूगा, कि इसमें ऐसा ऐसा करना था, आपने ऐसा ऐसा solve करना था, step wise marking बदो, यह step पे इतने marks आपको मिलना देना है, और जहां आपने गलती करें, महां इतने marks करना चाहिए, तो यह सारे chapter के पहला, फिर आपने दूसरा करें, उसकी फिर test होगी, तो आपको इसी schedule से चलना है, इसी schedule से चलना है, यहां पे यह खता हुआ, तो उसके वाद आपने यहां पे test दिये, फिर यहां पे शूरा, इसी schedule, जहां पे आपको बोला के test है, बस आपने को वहां पे आपको लिंक दे दी जाएगा, उसमें test के सारे question paper है, वीडियो मेरे upload होते आपको कि test जो आपने दिये, कैसे step marking आपको देना, और जहां गलती करें, कैसे mark आपको यह पता है, कहां गलती हम लोग कर रहे है, तो यहां पे अगर आपको इस इन चीजों पर आपने ध्यान दिये, तो guarantee आप 70 प्लस लास सकते हैं, बस मेहनत कर रहा है, नवेंबर 23 आप ल लेंगे हम लोग कर लेंगे, तो no problem, आप मगर शूर करो उसको करना, और जब यह हो जाएंगा, उसके बाद, आखरी में हर चैप्टर वाईज है, लेकिन आखरी में फूल टेस्ट भी यहां पर आप लोगे, complete test भी है, उसका भी paper में upload करूगा, और वहां पे उसके videos भी बना सब्सक्राइब कराते हो, आपका 2.5 में syllabus हो जाएगा, जिस तरीकी से schedule में आपको बना के दिया हो, और साथ में आपकी practice भी हो जाएंगी, chapter wise test भी हो और उसके full test भी हो जाएगी, so अगर नवेंबर 23 में आपने इन चारों चीज़े जो आप जनरल इस्टुएंट गलती करते इन गलती आपने नहीं करें, तो आप examination 70 प्लस पक्कल आलोगे, बस जम के अब महनत अपनी शुरू कर दो, so all the best for your November 23 examination, take care, bye bye